अस्सलाम वालेकुम viewers, welcome to Saira Noori's kitchen. तो आज मैं अपने किचन में आपके लिए बहुत ही मज़े की सब्ज़ी Tinday ki Kadhai लेकर आई हूँ। तो व्यूवर्स, चिकन कढ़ाई तो आप रोज़ ही खाते हैं, लेकिन अब अगर आप ये Tinday ki Kadhai बनाएंगे तो यकीन करें कि आप इसको रोज़ बनाएंगे और रोज़ खाएंगे। तो व्यूवर्स, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, वीडियो को लाइक और शेयर कर दें और बेल आइकन को प्रेस कर दें। तो यहाँ पर मैंने Tinday ले लिए हैं, एक प्याज ले लिया है, एक टमाटर ले लिया है और तीन चार हरी मिर्चें ले ली हैं। टिंडों को मैंने धोकर यहाँ बारीक बारीक चॉप कर लिया है और आप भी इनको बारीक चॉप कर लें या अपनी मर्ज़ी के साइज़ में काट काट लें, लेकिन अगर आप ये साइज़ काटेंगी तो ये ज़्यादा मुनासिब है। तो इसी तरह के साइज़ में आप कट कर लें। मैंने यहाँ प्याज को भी बारीक बारीक चॉप कर लिया है और हरी मिर्चों को भी मैं चॉप कर लूँगी। यहाँ मैंने टमाटर ले लिया है एक बड़े साइज़ का, उसको भी मैंने चॉप कर लिया है। यहाँ मैंने कढ़ाई ले ली है, इसमें मैंने आधा कप ऑयल का डाल दिया है। जब ऑयल गर्म हो जाएगा तो फिर उसमें मैं प्याज डाल दूँगी जो मैंने बारीक चॉप किए हैं और उनको एक मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर फ्राई। फ्लेम हमने मीडियम रखनी है ताकि हमारे प्याज जल ना जाएं। तो हमने प्याज को ब्राउन नहीं करना, बल्कि हमने इनको सफ़ेद ही रहने देना है। तो जब प्याज़ों का कलर सफ़ेद हो जाएगा, एक मिनट के लिए फ्राई हो जाएंगे, तो अब हम इसमें वन टीस्पून ज़ीरा डाल देंगे। ज़ीरा मैंने इसलिए बाद में डाला है, पहले ऑयल में नहीं डाला, क्योंकि ज़ीरा बहुत जल्दी जल जाता है और फिर टेस्ट कड़वा हो जाता है। तो इस वजह से मैंने प्याज पहले फ्राई किए और फिर उसमें वन टीस्पून ज़ीरा डाल के उसको प्याज के साथ फ्राई कर लिया है। तो यहाँ पर एक मिनट के लिए हमने प्याज को फ्राई कर लिया है। अब यहाँ पर हम चॉप किए हुए टमाटर डाल देंगे और इनको भी प्याज के साथ उस वक्त तक फ्राई करेंगे जब तक कि टमाटर का पानी खुश्क ना हो जाए। जब टमाटर का पानी खुश्क हो जाएगा और ऑयल प्याज और टमाटर को छोड़ देगा तो उस टाइम पे फिर हमने इसमें सब्ज़ी डालनी है। तो यहाँ पर टमाटर का पानी खुश्क हो गया है और ऑयल हमें नज़र आ रहा है प्याज और टमाटर के ऊपर। तो इस पॉइंट पर हमने जो आ, मसाले हैं वो डालने हैं। तो मैंने यहाँ पर वन teaspoon red chilli powder डाला है, वन टीस्पून नमक डाला है, वन टीस्पून हल्दी और वन टीस्पून ही मैंने इसमें खुश्क धनिया पाउडर का डाल दिया है। अब इन तमाम मसालों को भी हम प्याज और टमाटर की ग्रेवी के साथ अच्छी तरह से भून लेंगे और उसके बाद हम इसमें चॉप Tinday ki sabzi डाल देंगे जिसको हमने बारीक टुकड़ों में काट लिया था। तो अब वेजिटेबल को भी यानी टिंडों को भी हम मसाले के साथ अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे, थोड़ी देर के लिए भून लेंगे और भूनने के बाद फिर हम इसमें थोड़ा सा पानी डालकर इसको दम लगा देंगे।
तो यहाँ पर Tinday जो है वो अच्छी तरह से फ्राई हो चुके हैं। तो अब इसमें मैंने तीन से चार टेबल स्पून पानी डाल दिया है ताकि हमारे जो Tinday हैं वो ज़रा सख्त होते हैं तो वो अच्छी तरह से गल जाएं और जले ना। तो बीस मिनट के लिए मैंने दम पे लगा दिया है। तो आपने इस दरमियान जो है वो टिंडों को चेक करते रहना है हर पाँच से छः मिनट के बाद, ताकि Tinday जल ना जाएं और हमें अंदाज़ा हो कि Tinday गल चुके हैं। और पानी अगर आपको लगे कि और मज़ीद पानी की ज़रूरत है तो आप थोड़ा सा पानी और डाल सकते हैं। तो बीस मिनट के बाद मैंने जो है वो टिंडों को जब चेक किया है तो यहाँ पर Tinday की कढ़ाई जो है वो बनकर तैयार है। इसमें मैंने जो है वो बारीक जो सब्ज़ मिर्चें थीं वो भी बारीक बारीक काट कर मैंने इसमें डाल दी थी। तो यहाँ पर मैंने अब इनको सर्व कर दिया है।
Thanks for watching.
उसको मैंने धनिया और ग्रीन चिलीज़ के साथ डेकोरेट किया है।
अल्लाह हाफिज़।
आप इसको गरम गरम चपाती के साथ, रोटी के साथ या नान के साथ सर्व कर सकते हैं। तो व्यूवर्स, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो मेरी वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर दें।